आखरी दिन जो है महाराश्ट को और विधभब को क्या दिया शीज सत्रे दोहजार तेश ने क्या बता देखिए जो भी किसानों के सवाल के बारे में सवाल पूछे थे यह अधिवेशन में विरोधियों ने और साथ साथ हमारे सत्ताधरी पार्टिक के विधायकों ने उनको तो भरपूर पैकेज बड़े पैबाने पे दिया रहा महाराश्ट की बहुत ही अलग-अलग मराठा समाज का जो मुर्चा था उसके बारे में उन्होंने मुख्यमंतरी जिनेनी वेदन दिया हमारे माक्षेतर के जो सवाल थे मुंबई से लेके ठानाज से लेके निव बंबे पनवेल तो वह भी बहुत सारे बुद्धे हमारे थे उसको भी जवाब दे दिया तो बहुत ही पोजिटिव ये अधिवेशन दरा है और आज आखरी दिन है मेरे खाल से विधर्व के लिए तो खुछ ना कुछ देना ही पड़ेगा क्योंकि विधर्वासी भी सोच रहे कि कुछ ना कुछ अधिवेशन के बादें से ये सरकार हमें दे देगी तो बुख्यमंत्री जी उसके बारे में भी आज निवेदन दे देंगे तो बहुत ही अच्छा अधिवेशन का कारे काल जितने भी सवालते उसने जबाब को जवाब देने के जिम्मिदारी सरकार के होती है, वो निभाई है। आपने बताया कि पाजीटी वा रही है सरकार लेकिन विपक्ष है आज आखरी दिन, निशेत कर रोह है कालीफियट लगा करके cuma विपक्ष है कहां पे यह तो दस दिन हो गया वगर दस दिन में विपक्ष तो कुछ दिखा ही नहीं है सिर्फ वो विधी मंदल के पायरे पे आपके घुषना देने का बैनर बज़ी करने का काला पटी लगा के बैठ जाने के इसके से उन्होंने किया है क्या और भविश्य में भी हमारी सरकार इतनी मजबूत है कि उनको इसके ज़्यादा और कुछ करने को मिलेगा भी नहीं है और अगर आंदोलन होता है तो बच्ककडू ने ये भी और प्रहार संगतना जरआंगे पटेल के साथ होगी तुकि बच्कडू अभी सत्ता पक्ष में कहा तके देखिए सत्ता पक्ष और विपक्ष का बाती नहीं आता है क्योंकि मराठा आरेक्षन है वही सब विधायक जो है सभी पार्टी के विधायकों ने उसका समर्थन दिया मगर समर्थन देने के साथ साथ ये भी मुख्यमंत्री जिने का है किसी भी तरह से OBCों का आरेक्षन कम करके हमको मराठाओं का आरेक्षन नहीं देना है हमको उनका आरेक्षन वैसे ही रखे मराठाओं को अतिरिक्त आरेक्षन देना है और जिसकी वज़स से समाज में कोई अलग तरह की मैसेज नहीं जाए इसकी भी जमीदारी सरकार के माद्यम से होती है और फिरवर में उन्होंने इस बारे में अलग अधिवेशन लेने की जो घोशना की है मराठा आरक्षन के लिए तो उसका स्विकार करना चाहिए आरक्षन तो इसके पहले भी देने की कोशिश बहुत सारे सरकारों ने की थे मगर आज की परिस्ति ऐसी है कि टिकने वाला आरक्षन जो न्यायले में अगर कोई जाएगा तो टिक सकया इसा ही आरक्षन देने के भूमी का एकनाशिंदे साब के थी उन्होंने चत्रबती शिवाजी महराज के पुपले को नमन करके उन्होंने कसम खाई है कि महराट हो के आरक्षन दिये वगर हमें चुपने बैठूंगा और वो निभा रहे तो ये थे विदायक, प्रताप सरनाईक और इन्होंने कहा कि एकनाशिंदे जो मुख्यमंतरी राज्ये के ये सबी मुद्दों को लेकर सकारात्मक है कैमेरा प्रसन अजित कोर के साथ शितिजादेश्मंग, BCN News, नागपोर